जब सत्ता की ताकत के सामने सवाल कमजोर पड़ जाएं तो आवाज बुलंद करनी पड़ती है। बोल कि लब आजाद हैं तेरे। NewsClick पर मेरे साथ।
बोल के लब आजाद है तेरे, बोल ज़बां अब तक तेरी है।
NewsClick की स्वतंत्र और आजाद पत्रकारिता को समर्थन दीजिए। इस लिंक पर क्लिक कीजिए, ज्वाइन पर क्लिक कीजिए और उसके बाद हमारी मेंबरशिप को ग्रहण कीजिए। आपके सामने तीन विकल्प हैं। नमस्कार, बोल के लब आजाद हैं तेरे। मैं अभिसार शर्मा और आप सबका एक बार फिर मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूं कि NewsClick की सदस्यता ग्रहण करके आप हमारे हाथ मजबूत कर रहे हैं ताकि इसी तरह से हम आपके मुद्दे लगातार उठाते रहें। और आज जो मुद्दा मैं आपके सामने लेकर आया हूं ना दोस्तों, क्योंकि इसी वादे के साथ प्रधानमंत्री narendra modi मुख्यमंत्री से प्रधानमंत्री बने थे। उन्होंने देश की जनता को क्या वादा किया था, पहले मैं आपको वो याद दिलाना चाहता हूं। और आज की बड़ी खबर, क्योंकि आपको अंत तक रहना पड़ेगा, मैं आपको बतलाऊंगा किस तरह से इस देश की जनता के विश्वास का घात होता है, यानी कि उसके साथ विश्वासघात किया जाता है। सुनिए, प्रधानमंत्री ने काले धन को लेकर क्या वादा देश से किया था कि एक बार भारतीय जनता पार्टी सत्ता में आ गई तो काला धन इस देश में आना तय है। सुनिए क्या कहा उन्होंने।
ये लूट चलाई है और बेशर्म होकर के कहते हैं सरकार आप चलाते हो और पूछते modi को हो कि कैसे लाए। जिस दिन भारतीय जनता पार्टी को मौका मिलेगा, एक एक पाई हिंदुस्तान की वापस लाई जाएगी और हिंदुस्तान के गरीबों के लिए काम लाई जाएगी। ये जनता के पैसे हैं, गरीब के पैसे हैं। हमारा किसान खेत में मजदूरी करता है, उससे निकला हुआ धन है, वो धन पर हिंदुस्तान का अधिकार है, हिंदुस्तान के कोटि कोटि गरीबों का अधिकार है और उनको वो धन मिलना चाहिए।
तो सुना आपने, अब मैं आपको बताना चाहता हूं कि आज ही की खबर क्या है। आपके स्क्रीन पर दोस्तों यह है स्विस नेशनल बैंक की तस्वीर और आप जानते हैं उनका एक आंकड़ा आया है और वो आंकड़ा क्या कहता है आपके स्क्रीन पर। यह है इंडिया टुडे की खबर। Indians funds in Swiss bank climb to rupees 20,700 crore, highest in 13 years, जिसका अर्थ क्या है कि पिछले 13 सालों में इस वक्त स्विस बैंक के अंदर जहां बड़ी तादाद में काला धन जमा किया जाता है, वहां पर भारतीयों के 20,700 करोड़ रुपए हैं।
इस देश के प्रधानमंत्री ने प्रधानमंत्री बनने से पहले हमें बहुत बड़े बड़े वादे किए थे। हमें यह तक बताया था कि अगर यह काला धन जो है आ गया तो गरीब की जेब में 15 से 20 लाख रुपए चला जाएगा। और आपके सामने हकीकत है दोस्तों, पिछले 13 साल में सबसे ज्यादा पैसे इस वक्त भारतीयों के हैं 20,700 करोड़। क्या वजह है इसकी बताइए? क्या यह काला धन है? हालाँकि यह रिपोर्ट यह कह रही है कि इसे काला धन अभी नहीं कहा जा सकता, इसे काला धन अभी नहीं कहा जा सकता। मगर मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, लोग विदेशी बैंकों में अपने पैसे कब डालते हैं? वो तब डालते हैं दोस्तों जब देश के अंदर एक आर्थिक हालात जो हैं वो खराब चल रहे हों। वो तब डालते हैं जब देश के अंदर एक बहुत बड़ा आर्थिक संकट आने वाला हो या आ रहा हो या मौजूद हो। ये वो देश है जहाँ बैंक्स लगातार कंगाल हो रहे हैं। ये वो देश है जहाँ पर कई लोग, जिन्हें प्रधानमंत्री मेरे मेहुल भाई कहते थे, mehul chomski, nirav modi और तमाम लोग, vijay mallya, देश का पैसा लेके विदेशों में जाकर बसे हुए हैं। और यह सब हुआ है पिछले सात सालों में। और अब आपके सामने खबर, पिछले तेरह सालों में सबसे ज्यादा बीस हजार सात सौ करोड़ रुपए इस वक्त स्विस बैंक्स में। प्रधानमंत्री, मैं नहीं भूला हूँ जब आपने कहा था कि अगर काला धन इस देश में आ गया तो हर गरीब के जेब में कितना होगा? पंद्रह से बीस लाख करोड़ रुपए। सुनिए क्या कहा था आपने।
अरे एक बार ये जो चोर लुटेरों के पैसे विदेशी बैंकों में जमा है ना, उतने भी हम रुपये ले आए ना, तो भी हिंदुस्तान के एक एक गरीब आदमी को मुफ्त में 15-20 लाख रुपए यूँ ही मिल जाएगा। इतने रुपये ये हमारे एमपी साहब कह रहे थे रेलवे लाइन, ये काला धन वापिस आ जाए, जहाँ चाहो वहाँ रेलवे कर सकते हो।
मैं आपसे समझना चाहता हूँ क्या हुआ आपका वादा? हम्म, वो गाना है ना, क्या हुआ तेरा वादा, कहाँ गया आपका वादा? आपके इस वादे का सहारा लेकर एक रामदेव नाम के योग गुरु हुआ करते थे जिन्होंने देश को मूर्ख बनाया, और आज वो योग गुरु से लाला रामदेव बन गए हैं, बिजनेस गुरु बन गए हैं। हम्म, आज वो बैठकर हमारे डॉक्टर्स को गाली देते हैं, वैक्सीन्स को गाली देते हैं कोरोना की। और इनका जो सबसे बड़ा आंदोलन था जो रामलीला मैदान में हुआ था, वो काला धन के खिलाफ हुआ था। आज इनमें से कोई काले धन की बात नहीं करता। प्रधानमंत्री, आपका एक और बयान मैं देश की जनता को सुनाना चाहता हूँ। इसमें प्रधानमंत्री क्या कह रहे हैं आप खुद सुनिए। प्रधानमंत्री इससे कह रहे हैं कि देश का रुपया वापस आना चाहिए या नहीं आना चाहिए। सुनिए प्रधानमंत्री क्या कह रहे हैं।
मेरे कांकेर के भाइयों बहनों, मुझे बताइए कि हमारी चोरी किया हुआ पैसा वापस आना चाहिए कि नहीं आना चाहिए?
ये काला धन वापस आना चाहिए, ये चोर लुटेरों से एक एक रुपया वापस लेना चाहिए। इस रुपयों पर जनता का अधिकार है कि नहीं है? ये रुपया जनता के काम आना चाहिए।
प्रधानमंत्री, यही बात तो मैं भी कह रहा हूं, बिल्कुल आना चाहिए। किसने रोका है? कौन रोक रहा है आपको इस पैसे को लाने के लिए? मैं यह समझना चाहता हूं, सात साल गुजर चुके हैं, क्या अब भी आप इसके लिए विपक्ष को ब्लेम करेंगे? कांग्रेस के दस साल को ब्लेम करेंगे या सत्तर साल को ब्लेम करेंगे जिसके अंदर छह साल अटल बिहारी वाजपेयी का राज था? बताइए ना प्रधानमंत्री, क्या आप इस हकीकत से मुंह मोड़ सकते हैं? कितने बड़े बड़े वादे किए थे आपने, मैं आपको बताता हूं। प्रधानमंत्री ने, जो अब मैं आपको इंटरव्यू दिखाने वाला हूं, एबीपी न्यूज को एक इंटरव्यू में कहा था कि इस वक्त तमाम देशों में जो नियम कानून हैं वो खुल गए हैं, बदल गए हैं। ये 2013-14 का बयान है उनका। मैं चाहता हूं आप ध्यान से सुनो। प्रधानमंत्री ने कहा था कि अब मुश्किल नहीं होगा इस देश में काला धन आना, क्योंकि फितरत बदल चुकी है, लोगों की सोच बदल गई है और देश की सोच बदल चुकी है। मैं आपसे समझना चाहता हूं प्रधानमंत्री, आपने इस बदली हुई सोच का पिछले सात साल में फायदा क्यों नहीं लिया? बताइए ना। आपने तो बादलों का फायदा ले लिया था ना पुलवामा में, बालाकोट में हमला करने के लिए, पुलवामा के जवाब में। तो जब आप उस वक्त बादलों का फायदा ले सकते थे, तो इस वक्त जो बदली हुई सोच है, मैं सुनाता हूं प्रधानमंत्री ने क्या कहा था, फिर मैं इसकी चर्चा करता हूं, सुनिए।
हमारा स्टैंड ये है कि जब हम सरकार में आएंगे तो हमारी ये प्रायोरिटी रहेगी कि दूध का दूध पानी का पानी करेंगे। अगर मानो नहीं है तो भी ये हवाबाजी बंद हो जाएगी, और अगर है तो हम लाएंगे। किसी का अनुमान है कि इतने लाख करोड़ है, किसी का अनुमान है इतने हजार करोड़ है, तो ये अलग अलग लोगों के अलग अलग इंफॉर्मेशन चैनल है। अधिकृत जब सरकार में हम बैठेंगे तो अधिकृत जानकारियां मिलेगी। दूसरा, ये विषय तो है, इसको तो कोई इनकार नहीं कर सकता, छोटा है बड़ा है, मतभेद हो सकता है, लेकिन एक बार देश हित में ये क्लियर होना जरूरी है। अब इसके लिए लीगल टीम की जरूरत पड़े, इंटरनेशनल रिलेशन को जानकार की टीम पड़े, इंटरनेशनल लॉ को जानना, ऐसे लोग बैठेंगे, फ्रेमवर्क तय करना पड़ेगा, हो सके तो विदेशों से संधि करनी पड़ेगी ताकि वो अपनी बातें हमारे सामने डिस्क्लोज करें। तो उसके जितने पहलू, और ये ये आशा क्यों जगी है कि दुनिया के कई देशों ने अपने कानून बदले हैं और इसका लाभ हिंदुस्तान ने लेना चाहिए, उसमें से आया। काले धन की इतनी तीव्रता पहले नहीं आई थी, ये आई इसलिए कि कई देशों ने अपने चीजों को निकलवाया, उसके कदम उठाए।
तो भारत ने भी आज जब अंतर्राष्ट्रीय माहौल बदला है तो फायदा लेना चाहिए।
भारत को आखिर इस बदली हुई सोच का फायदा क्यों नहीं हुआ प्रधानमंत्री? या कहीं ऐसा तो नहीं है कि यह भी एक जुमला था? हम्म? क्योंकि पंद्रह लाख तो जुमला था ही। हालाँकि प्रधानमंत्री आपने खुद कहा था, आपने खुद कहा था कि एक बार काला धन आ जाए तो पंद्रह से बीस लाख रुपए जो हैं वो देश के गरीब की जेब में आसानी से चले जाएँगे। और यही नहीं, आपने इतना बड़ा नोटबंदी किया था। और मैं आपको बताना चाहता हूं, चार साल पूरे होने पर प्रधानमंत्री ने क्या ट्वीट किया था आपके स्क्रीन पर। Demonetisation has helped reduce black money, increase tax compliance and formalisation and given a boost to transparency. प्रधानमंत्री ने क्या कहा, इसका मैं हिंदी में अब तर्जुमा करना चाहता हूं। आज आठ नवंबर को नोटबंदी के चार साल पूरे हो गए हैं। इस मौके पर प्रधानमंत्री narendra modi ने एक बार फिर नोटबंदी से देश को हुए फायदों को गिनाया। प्रधानमंत्री ने ट्वीट के ट्वीट करके कहा कि नोटबंदी ने काले धन को कम करने और कर अनुपालन वह फॉर्मलाइजेशन को बढ़ावा दिया है। इसका नतीजा हुआ है कि पारदर्शिता को मदद मिली है। यह प्रधानमंत्री ने कहा था दोस्तों, जब चार साल पूरे हुए थे नोटबंदी के। आज मैं आपसे समझना चाहता हूं कि ये जो तमाम बातें प्रधानमंत्री करते हैं, क्या इस पर कोई जवाबदेही मांगी जा सकती है नहीं? या अगर इस पर भी हम जवाब मांगेंगे तो हमें देशद्रोही करार दिया जाएगा? वादे आपके थे, वादे मेरे नहीं थे, वादे विपक्ष के भी नहीं थे। और बात यहां नहीं रुकती है दोस्तों, मैं आपको बताता हूं क्या हुआ है। आपके स्क्रीन पर एक खबर देखिए। अप्रैल जून में भारत की gdp माइनस ट्वेंटी फोर परसेंट हो गई थी, माइनस ट्वेंटी फोर परसेंट। और इसमें सिर्फ कोरोना का योगदान नहीं था, इसके अंदर पिछले सात सालों में अर्थव्यवस्था की जो बदतर हालत है, जिस तरह से इन्होंने इकोनॉमी को हैंडल किया है, उसका परिणाम हमने देखा। आज आप लगातार देख रहे हैं, पिछले पचास सालों में यह आंकड़ा है, पिछले पचास सालों में बेरोजगारी को लेकर इतने बदतर हालात कभी नहीं हुए। दूसरी बात, पिछले पैंतालीस सालों में देश का गरीब बुनियादी चीजों पर, यानी कि अनाज पर, कपड़े पर कम खर्च रहा है। इन दो बड़ी खबरों का क्या जवाब है आपके पास? और सबसे बड़ी बात फिर दिखाना चाहूंगा वो खबर जिस जो आज इस कार्यक्रम में मैं कर रहा हूं। Indian funds in Swiss banks climb to 20,700 crores, highest in 13 years. पिछले तेरह सालों में भारतीयों ने स्विस बैंक्स में इतनी बड़ी तादाद में पैसे नहीं डाले। इसके सिर्फ दो ही कारण हो सकते हैं, या तो इन धन्ना सेठों का विश्वास भारतीय अर्थव्यवस्था पर से पूरी तरह से उठ गया है। दूसरी बात, इसमें एक बहुत बड़ा पैमाना जो है black money का है, क्योंकि स्विस बैंक ने यह नहीं कहा है, इस, इसे पूरी तरह से इसे इसका खंडन नहीं किया है कि यह काला धन है या नहीं है।
क्योंकि काले धन को राजनीतिक मुद्दा बनाने का काम जितना भारतीय जनता पार्टी ने किया है, उतना आजाद भारत के इतिहास में किसी पॉलिटिकल पार्टी ने नहीं किया है। इसका क्या अर्थ हुआ मैं जानना चाहता हूं। कहीं इसका अर्थ यह तो नहीं हुआ कि आप हकीकत जानते थे और देश की जनता को इसी तरह से गुमराह करते थे? और सबसे बड़ी बात, यह पार्टी यानी कि BJP जो लगातार काले धन काले धन की बात करती है, arun jaitely जब वित्त मंत्री थे, इस खबर को ध्यान से सुनिएगा, वैसे आप लोगों में से कई लोग जानते होंगे, arun jaitely जब वित्त मंत्री थे तब वो इलेक्टोरल बॉन्ड्स नाम की एक चीज लेकर आए थे जो इस वक्त आपके स्क्रीन पर है। इलेक्टोरल बॉन्ड्स <clears throat> यानी कि आप राजनीतिक दलों को चंदा दे सकते हैं और यह चंदा किसने दिया इसकी कोई जानकारी जो है वो सार्वजनिक नहीं की जाएगी। गुप्त चंदा दिया जा सकता है राजनीतिक दलों को। और क्या आप जानते हैं कि इलेक्टोरल बॉन्ड्स सबसे ज्यादा जो गुप्त चंदा आता है, ये सबसे ज्यादा चंदा भारतीय जनता पार्टी को पहुंच रहा है। यानी कि वो पॉलिटिकल पार्टी जिसने कहा था कि काला धन आ जाएगा और काला धन आने के बाद गरीब की जेब में 15 से 20 लाख रुपए आएंगे, आज की तारीख में वो गुप्त चंदा अपनी जेब में भर रहा है। इससे ज्यादा कल्पना से विचित्र आखिर क्या हो सकता है, मुझे बताइए ना आप। हम्म, क्या हो सकता है? और मैं दावे के साथ कह सकता हूं, कहने को इंडिया टुडे की खबर है, मगर मैं दावे के साथ कह सकता हूं मुख्यधारा का मीडिया से छुएगा भी नहीं, इस खबर को छुएगा भी नहीं और प्रधानमंत्री से जवाबदेही भी तलब नहीं करेगा। उनसे पूछेगा भी नहीं कि तुमने क्या कहा था, आपने क्या कहा था इस देश की जनता को और आज हो क्या रहा है। आपके सामने मैंने आपको बताया gdp की क्या हालत हो गई है, सकल घरेलू उत्पाद माइनस ट्वेंटी थ्री परसेंट, नोटबंदी की वजह से छोटे छोटे धंधे बर्बाद हो गए हैं, काला धन जो है वो तेरह साल में रिकॉर्ड तोड़ रहा है। ये तमाम चीजें हकीकत हैं। ये खुद स्विस बैंक का अकाउंट है। अंधभक्ति से बाहर निकलिए मित्रों। खैर, bol के लब आजाद हैं तेरे में, हमारा जो फलसफा है वो इसी तरह से मुद्दों को उठाना है, सरकार को जवाबदेह बनाना है और हम बनाते रहेंगे। नमस्कार।